नमस्कार, S4NOT में स्वागत है। आज हम लोग current affair 2021 के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे और इस वीडियो में 1 january 2021 से लेकर के 31 january 2021 तक के यानी पूरे एक महीना का current affair को सारे प्रश्नों को देखेंगे जो आगामी सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो इस एक महीना के current affair को हम लोग दो वीडियो में कवर करेंगे। पहला वीडियो में पंद्रह दिन का और दूसरा वीडियो में पंद्रह दिन का current affair ख़त्म करेंगे। और इस वीडियो का दूसरा भाग आपको current affair के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहाँ से जा कर के आप इस वीडियो का दूसरा भाग भी देख सकते हैं। पहला प्रश्न है कि एक january 2021 से रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ का पदभार किसने संभाला है? इसका उत्तर होगा श्री सुनीत शर्मा। श्री सुनीत शर्मा इससे पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक के रूप में कार्य कर रहे थे और अभी इनको एक january 2021 को रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ के रूप में पदभार संभाल रहा है। ये रेलवे बोर्ड के दूसरे अध्यक्ष एवं सीईओ हैं। इनसे पहले विनोद कुमार यादव रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं सीईओ थे। आगे देखेंगे, एक january 2021 को प्रधानमंत्री ने कितने राज्यों में लाइट हाउस परियोजना यानी एलएचपी की आधारशिला रखी है? इसका उत्तर होगा छः। छः राज्यों में प्रधानमंत्री ने लाइट हाउस परियोजना की आधारशिला रखी है। 2022 तक सबसे सबके लिए आवास के लक्ष्य के प्रति लाइट हाउस परियोजना को देश में तेजी से आवास निर्माण के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योग्यता योगदान करेगी। आगे है कि जीएसटी लागू होने के बाद से लेकर अब तक पहली बार दिसंबर 2020 में जीएसटी राजस्व संग्रह कितना हुआ है? यानी जब से जीएसटी लागू हुआ था उस समय से लेकर के अभी मतलब दिसंबर 2020 तक कितनी जीएसटी संग्रह हुआ है? तो एक पॉइंट पंद्रह लाख करोड़ जीएसटी जो है जमा हुआ है अभी तक। आगे है कि एक january 2021 को पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने एलपीजी उपभोक्ताओं के लिए मिस कॉल रिफिल बुकिंग सुविधा की शुरुआत कहां से की है? इसका उत्तर होगा भुवनेश्वर से। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में भारत का दो वर्ष का कार्यकाल की शुरुआत कब से हुआ है? तो इसका उत्तर होगा एक january 2021 से। आगे है कि एक january 2021 को भारत और पाकिस्तान ने अपनी अपनी जेलों में बंद एक दूसरे के सिविल कैदियों की मछुआरों की सूचियां एक दूसरे को सौंपी है।
आगे है कि भारत में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण का राष्ट्रव्यापी पूर्वाभ्यास की शुरुआत कब से होगी? इसका उत्तर होगा 2 जनवरी 2021 से। पुणे और नागपुर सहित कुल चार जिलों में इसकी शुरुआत की गई, की जाएगी या की गई। आगे देखेंगे कि 1 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा आशा इंडिया परियोजना का संबंध किससे है? तो आशा इंडिया परियोजना का संबंध जो है वह भवन निर्माण क्षेत्र में अनुसंधान और नवाचार से है। अगला प्रश्न है कि 1 जनवरी 2021 को अपनी तिरसठवीं स्थापना दिवस किसने मनाया है? तो 1 जनवरी 2021 को अपनी तिरसठवीं स्थापना दिवस जो है वह डीआरडीओ ने मनाया है। आगे देखेंगे कि 1 जनवरी 2021 को इसरो के पुनः अध्यक्ष कौन बने हैं? तो 1 जनवरी 2021 को इसरो के पुनः अध्यक्ष के सिवन को बनाया गया है और इससे पहले भी इसरो के अध्यक्ष थे के सिवन। इनको एक वर्ष के कार्यकाल में वृद्धि किया गया है और पुनः इनको इसरो के अध्यक्ष बनाया गया है। आगे देखेंगे कि इंडियन एयरफोर्स के ई गवर्नेंस यानी ई ऑफिस पोर्टल की शुरुआत 1 जनवरी 2021 को किसने किया है? इसका उत्तर हो जाएगा वायुसेना अध्यक्ष आर के एस भदौरिया ने। आगे है कि भारत के सड़सठवें युवा ग्रैंड मास्टर, ये जो सड़सठवें युवा ग्रैंड मास्टर है इनकी उम्र 14 साल 9 महीने है। इनका नाम जो है वह लियोन मेंडोका, ये गोवा के हैं और ये भारत के सड़सठवें युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं लियोन मेंडोका। अगला प्रश्न है कि 2 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा इक्यानवें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सव इफ्फी का आयोजन 16 जनवरी 2021 को कहाँ किया जाएगा? इसका उत्तर होगा गोवा में। और यह जो संस्करण है यह पहली बार हाइब्रिड मोड में आयोजित होगा और इस आयोजन का शुभारंभ जो है थॉमस विंटरबर्ग की फिल्म अनदर राउंड जो है वह डे, डेनमार्क की यह फिल्म है विंटर अनदर राउंड के साथ भारतीय फिल्म महोत्सव इफ्फी का आयोजन होना है। अगला है कि 2 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा नेशनल माप पद्धति सम्मेलन। नेशनल माप पद्धति सम्मेलन 2021 का स्थापना स्थापना के 75वें वर्ष का उद्घाटन 4 जनवरी 2021 को कौन करेंगे? माप पद्धति सम्मेलन का उद्घाटन 4 जनवरी 2021 को कौन करेंगे? तो इसका उत्तर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा नेशनल माप पद्धति सम्मेलन का उद्घाटन किया जाना है 4 जनवरी 2021 को। और इस सम्मेलन का आयोजन जो है वह वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद और राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला नई दिल्ली के द्वारा किया जाएगा। और सम्मेलन का विषय जो है, इसका थीम जो है metrology for the inclusive growth of nations. आगे देखेंगे, पूर्व केंद्रीय मंत्री बूटा सिंह का निधन हो गया। और बूटा सिंह जो थे वह लोकसभा से 8 बार सांसद बने थे और बिहार के पूर्व यह राज्यपाल भी रह चुके हैं बूटा सिंह। इनका निधन 2 जनवरी 2021 को हो गया और ये अनुसूचित जाति के राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष में भी कार्य कर चुके हैं। आगे देखेंगे, 2 जनवरी 2021 को स्वास्थ्य मंत्रालय की घोषणा के अनुसार किस देश से आने वाले सभी यात्रियों के लिए कोविड नाइन्टीन टेस्ट अनिवार्य किया जाएगा? इसका उत्तर होगा ब्रिटेन से। ब्रिटेन से आने वाले सभी यात्रियों के लिए कोविड नाइन्टीन टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है स्वास्थ्य मंत्रालय के घोषणा के अनुसार। आगे देखेंगे, आईसीएमआर के अनुसार कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन को आइसोलेटेड करने वाला पहला देश कौन बना है? तो आईसीएमआर के अनुसार जो है कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन जो है उसको आइसोलेटेड करने वाला पहला देश भारत बना है। अगला है कि 2 जनवरी 2021 को किस देश ने चालक रहित लड़ाकू विमान बनाने की घोषणा किया है? इसका उत्तर होगा जापान। आगे देखेंगे, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल की पहली महिला चेयरपर्सन की पदभार जनवरी 2021 से किसने संभाला है? तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन की पदभार जो है सोमा मंडल ने संभाला है। आगे है कि मॉर्निंग कंसल्ट के एक सर्वेक्षण यानी स्वीकृति रेटिंग के अनुसार विश्व के सबसे लोकप्रिय राजनेता में शीर्ष स्थान पर कौन रहे हैं? तो कंसल्ट के सर्वेक्षण के अनुसार विश्व के सबसे लोकप्रिय राजनेता में शीर्ष स्थान पर नरेंद्र मोदी का है।
और कुल स्वीकृति रेटिंग जो है वह पचपन प्रतिशत मिला है। आगे देखेंगे कि वर्ष 2021 से किस देश ने अपने राष्ट्रगान में कुछ शब्द बदल दिए हैं। वर्ष 2021 से किस देश ने अपने राष्ट्रगान में कुछ शब्द बदल दिए हैं? इसका उत्तर होगा ऑस्ट्रेलिया ने। प्रश्न है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक के दूसरे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग के मंजूरी drugs controller general of India यानी डीसीजीआई के द्वारा की गई। यह यह जो दोनों वैक्सीन किस देश में बनी है? इसका उत्तर होगा भारत में। और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के वैक्सीन यानी कोविशील्ड जो है वो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के सहयोग से बनाया गया है। और भारत बायोटेक के वैक्सीन जो है वो कोवैक्सीन या कोवावैक्सीन ये दोनों जो है डीसीआईजी के द्वारा बनाई गई है भारत में। अगला है कि तीन जनवरी 2021 को चर्चा में रहा देखो अपना देश श्रृंखला किस मंत्रालय की पहल है? इसका उत्तर होगा पर्यटन मंत्रालय की पहल है देखो अपना देश श्रृंखला। अगला प्रश्न है कि चक्रवात यात्रा से प्रभावित किस देश को भारत ने तीन जनवरी 2021 को छः टन राहत सामग्री भेजी है? इसका उत्तर होगा फिजी को। चक्रवात यासा से प्रभावित देश है फिजी, उसको भारत ने तीन जनवरी 2021 को छः टन राहत सामग्री भेजी है। अगला है कि तीन जनवरी 2021 को विश्व के पहले हॉस्पिटल ट्रेन लाइफलाइन एक्सप्रेस को उद्घाटन किसने किया है? तो लाइफलाइन एक्सप्रेस का उद्घाटन जो है भारतीय रेलवे के द्वारा किया गया और यह जो है विश्व के पहले हॉस्पिटल ट्रेन के श्रेणी में आती है लाइफलाइन एक्सप्रेस। अगला है कि विश्व के पहले दोपहिया कंपनी जिसने एक लाख करोड़ रुपए को बाजार पूंजीकरण को पार कर लिया है, वह कौन कंपनी है? तो यह जो है बजाज ऑटो कंपनी है जिसने एक लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण को पार किया है। अगला है कि चर्चा में रहा डिजिटल भुगतान सूचकांक प्रणाली किसकी पहल है? तो डिजिटल भुगतान सूचकांक प्रणाली जो है वह भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई का पहल है और यह प्रणाली जो है वह डिजिटल लेन देन को ट्रैक करने के लिए बनाया गया है। डिजिटल भुगतान सूचकांक प्रणाली जो है वह डिजिटल प्रणाली लेन देन को ट्रैक करने के लिए बनाया गया है और आरबीआई ने डिजिटल भुगतान सूचकांक यानी डीपीआई के लिए आधार वर्ष मार्च 2018 निर्धारित किया था।
अगला है कि चर्चित पुस्तक बिहाना मास्टर क्लास के लेखक कौन है? तो बिहाना मास्टर क्लास के लेखक जो है अल्फ्रेडो कोवेली, और यह पुस्तक जो है वह गणेश की कहानी पर आधारित है। अगला प्रश्न है कि january 2021 में मृत्युदंड यानी 20 साल से ज़्यादा प्रतिबंध को समाप्त करने वाला देश कौन बना है? इसका उत्तर हो जाएगा कजाकिस्तान। और कजाकिस्तान की नई राजधानी जो है वह नूर सुल्तान है, इससे पहले अस्ताना थी। अगला प्रश्न है कि 3 january 2021 को चर्चा में रहा कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का निर्माण जो है वह गेल इंडिया लिमिटेड के द्वारा किया गया है 3 january 2021 में। और यह कार्यक्रम जो है एक राष्ट्र एक गैस ग्रिड के हिस्सा का भाग है। अगला है कि भारत ने 4 january 2021 को अंटार्कटिका के लिए 40वां वैज्ञानिक अभियान कहां से रवाना करने के निर्णय लिया है? तो भारत ने 4 january 2021 को अंटार्कटिका के लिए 40वां वैज्ञानिक अभियान को गोवा से रवाना करने का निर्णय लिया है। और यह टीम चार्टर्ड आइस क्लास पोत यानी एम वी वास्की गोलोवनिन से 30 दिन में अंटार्कटिका पहुंचेगी। अगला है कि भारत सरकार ने बंगलुरु शहर में बिजली वितरण प्रणाली को आधुनिक बनाने और इसके उन्नयन के लिए किसके साथ 100 मिलियन डॉलर के ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका उत्तर होगा एडीबी एशियाई विकास बैंक के साथ। बंगलोर ने बिजली वितरण प्रणाली के आधुनिक बनाने के लिए समझौता किया है 100 मिलियन डॉलर का। अगला है कि 4 january 2021 को नई दिल्ली में वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर के किस प्रयोगशाला का प्लेटिनम जुबली यानी 75वें स्थापना दिवस मनाई है? इसका उत्तर होगा राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला एनपीएल का। और इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय माप पद्धति सम्मेलन 2021 का भी उद्घाटन किए और नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल और भारतीय निर्देशक द्रव्य राष्ट्र को भी समर्पित किए और राष्ट्रीय पर्यावरण संबंधी मानक प्रयोगशाला के आधारशिला भी रखा गया है 4 january 2021 को।
अगला है कि मध्य प्रदेश में ट्राईफूड ट्राईफूड जो है वह जनजातीय खाद्य है। ट्राईफूड पार्कों की स्थापना के लिए ट्राईफेड ने किसके साथ समझौता किया है? इसका उत्तर हो जाएगा अखिल भारतीय वनवासी कल्याण आश्रम के साथ ट्राईफेड ने समझौता किया है। और ट्राईफूड जो है मध्य प्रदेश में जनजातीय खाद्य के रूप में जाना जाता है। अगला है कि 4 जनवरी 2021 को चर्चा में रहे भाविना पटेल का संबंध किस खेल से है? तो भाविना पटेल का संबंध जो है वह पैरा टेबल। अगला है कि पूर्वोत्तर भारत का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो पूर्वोत्तर भारत का पहला खेलो इंडिया स्कूल स्पोर्ट उद्घाटन Shillong Assam rifles public school Shillong में किया गया है। अगला है कि विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश के साथ द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा करने के लिए कल से तीन दिन की यात्रा पर जाएंगे? श्रीलंका। अगला प्रश्न है कि 4 जनवरी 2021 को जम्मू कश्मीर और लद्दाख के संयुक्त उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश की शपथ किसने ली? जम्मू कश्मीर और लद्दाख के संयुक्त उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में न्यायमूर्ति पंकज मित्तल ने शपथ ली। अगला है कि किस राज्य ने 4 जनवरी 2021 को पोंगल उपहार देने की शुरुआत की? पोंगल उपहार देने की शुरुआत किस राज्य ने किया है? तो यह तमिलनाडु राज्य है जिसने पोंगल उपहार देने की शुरुआत किया है 4 जनवरी 2021 से। अगला है कि इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह के लिए निर्णायक मंडल के अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो इक्यावनवें भारतीय राष्ट्रीय फिल्म समारोह के लिए पाब्लो सिजर, पाब्लो सिजर जो है वह अर्जेंटीना के फिल्म निर्माता हैं। इनको निर्णायक मंडल के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। आगे देखेंगे नेत्रहीनों की पढ़ाई लिखाई संभव बनाने के लिए लुई ब्रेल, लुई ब्रेल जो है वह फ्रांस के थे। इनके जन्मदिन पर प्रत्येक वर्ष किस तारीख को इनका जन्मदिन मनाया जाता है? तो 4 जनवरी को लुई ब्रेल के जन्मदिन मनाया जाता है। ब्रेल लिपि का आविष्कार इसने किए थे। अगला है कि 4 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा सागरमाला सी प्लेन सेवा किस मंत्रालय की योजना है? तो सागरमाला सी प्लेन सेवा जो है वह बंदरगाह, जहाज रानी और जल मार्ग मंत्रालय की योजना है।
आगे देखेंगे पाँच जनवरी। पाँच जनवरी 2021 की चर्चा में रहा दुनिया की पहली double stack long haul container train, जिसकी लंबाई 1.5 किलोमीटर है, यानी डेढ़ किलोमीटर इसकी लंबाई है। हॉल कंटेनर ट्रेन का परिचालन 7 जनवरी 2021 को कहाँ से किया जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा न्यू अटेली से न्यू किशनगढ़ के बीच किया जाएगा। और इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी ने 306 किलोमीटर लंबी रेवाड़ी न्यू मदार खंड यानी वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर का हिस्सा को देश को समर्पित करेंगे। अगला है कि 5 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा चित्तरगला सड़क सुरंग, जिसकी लंबाई है 6.8 किलोमीटर, किस राज्य में या फिर केंद्र शासित प्रदेश में बन रही है? चित्तरगला सड़क सुरंग यह जो है जम्मू एवं कश्मीर में बन रही है, जिसकी लंबाई 6.8 किलोमीटर है और यह सुरंग जो है वह कठुआ जिले से डोडा जिलों को जोड़ेगा। अगला है कि 5 जनवरी को शुभारंभ किए गए टॉय कैथेट 2021 और टॉय कैथान पोर्टल का संबंध किससे है? इसका उत्तर हो जाएगा भारत में स्वदेशी खिलौने के निर्माण को बढ़ावा देने से संबंधित है टॉय कैथान। भारत में 80% विदेशी खिलौनों का आयात किया जाता है और टॉय कैथान पोर्टल शिक्षा मंत्रालय और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय का संयुक्त पहल है। अगला है कि 5 जनवरी के मौसम विभाग की विज्ञप्ति के अनुसार वर्ष 2020 वर्ष 1901 के बाद से आठवां सबसे गर्म वर्ष रहा है। और मौसम विभाग के अनुसार वर्ष 2020 में उत्तर हिंद महासागर में 5 चक्रवात आए, जिसका नाम है अम्फान, निवार, गति, निसर्ग और बुरेवी। अगला है कि 5 जनवरी 2021 में उद्योग मंथन वेबिनार मैराथन की शुरुआत किस मंत्रालय ने किया? इसका उत्तर होगा वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने। और वेबिनार मैराथन का उद्देश्य क्या है? तो भारतीय उद्योगों की उत्पादकता एवं गुणवत्ता बढ़ाने के लिए वेबिनार मैराथन का शुरुआत किया गया। अगला है कि 5 जनवरी दो हज़ार इक्कीस को कोलकाता में अंतर्देशीय जल परिवहन और संरचना में सुधार के लिए 10.5 करोड़ डॉलर के ऋण समझौता पर हस्ताक्षर भारत सरकार और पश्चिम बंगाल सरकार ने किसके साथ किया है? इसका उत्तर होगा विश्व बैंक के साथ।
अगला प्रश्न है कि 5 जनवरी 2021 के विद्युत मंत्रालय के विज्ञप्ति के अनुसार 5 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री के द्वारा शुरू की गई उज्ज्वला योजना के तहत वर्ष 2020 तक कितने करोड़ एलईडी बल्ब वितरित किए गए हैं? इसका उत्तर होगा छत्तीस पॉइंट उनहत्तर करोड़। अगला है कि किस देश के प्रधानमंत्री ने खुद के अपने देश में कोरोना वायरस के दूसरे स्ट्रेन के बढ़ते मामले को देखते हुए भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल नहीं हो पाने के लिए खेद प्रकट किया है? इसका उत्तर होगा ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में भारत के कुछ राज्यों में अचानक पक्षियों में किस वायरस से संक्रमित होकर मरने की खबर चर्चा में रही? इसका उत्तर होगा H five N H bird flu. आगे देखेंगे 6 जनवरी 2021। 6 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ निर्दिष्ट कुशल कामगारों को उचित परिचालन के लिए सहभागिता से जुड़े समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका उत्तर हो जाएगा जापान। और सहभागिता समझौता के द्वारा अब भारत के कामगारों और कुशल पेशेवरों को जापान भेजने में मदद मिलेगी। अगला है कि जनवरी 2021 में विश्व बैंक के द्वारा जारी की गई ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट के अनुसार चालू वित्त वर्ष 2020-21 के अंत तक भारतीय अर्थव्यवस्था में कितना प्रतिशत गिरावट का अनुमान है? इसका उत्तर हो जाएगा माइनस नौ पॉइंट छः प्रतिशत। वही वैश्विक अर्थव्यवस्था की वृद्धि जो है चार प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है ग्लोबल इकोनॉमिक्स प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट के अनुसार। अगला है कि विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट किस राज्य में लगाया जा रहा है? तो विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो है वह मध्य प्रदेश में लगाया जा रहा है और यह फ्लोटिंग सोलर प्लांट जो है बिजली उत्पादन क्षमता इसका 600 मेगावाट होगा। अगला है कि जनवरी 2021 में किस राज्य ने किसानों के आय दुगना करने के लिए किसान कल्याण मिशन की शुरुआत किया है? इसका उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि एफ एस एस ए आई यानी भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण के द्वारा जनवरी 2021 में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार खाद्य पदार्थों में ट्रांसफैट के अधिकतम सीमा कितना प्रतिशत निर्धारित कर दिया गया है? इसका उत्तर होगा तीन प्रतिशत।
अगला है कि 6 जनवरी 2021 को स्वास्थ्य मंत्रालय की एक रिपोर्ट के अनुसार 2011 के जनगणना में भारत के 60 वर्ष से अधिक उम्र की आबादी कितनी प्रतिशत है? तो 2011 के अनुसार जो है 60 वर्ष से अधिक उम्र की आबादी भारत में। और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने बुजुर्ग के स्वास्थ्य के देखभाल के लिए एक राष्ट्रीय कार्यक्रम लासी की शुरुआत किया है, लासी। अगला प्रश्न है कि one nation one ration card योजना लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? इसका उत्तर होगा मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। संयुक्त रूप से दोनों राज्यों ने वन नेशन वन राशन योजना को लागू किए हैं। अगला प्रश्न है कि 6 जनवरी 2021 को खादी और ग्राम उद्योग आयोग ने भारत तिब्बत सीमा पुलिस के साथ हर वर्ष एक लाख बहत्तर हजार सूती दरियों की आपूर्ति पर समझौता किया है। अगला है कि किस राज्य ने जनवरी 2021 में बर्ड फ्लू को लेकर के राज्य आपदा घोषित किया है? इसका उत्तर होगा केरल राज्य ने। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में राज्य में लॉन्च लॉन्चपैड योजना की शुरुआत किया है। तो यह जो है मध्य प्रदेश में किया गया लॉन्चपैड योजना की शुरुआत। और लॉन्चपैड योजना का उद्देश्य है युवाओं के आत्मनिर्भर बनाने का। अगला है सात जनवरी 2021 सोलहवें प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन 9 जनवरी 2021 से वर्चुअल फॉर्मेट में किया जाएगा। और इस सम्मेलन का विषय या थीम क्या है? तो इस सम्मेलन का विषय थीम जो है आत्मनिर्भर भारत में योगदान। यह थीम जो है प्रवासी भारतीय सम्मेलन का थीम है, आत्मनिर्भर भारत में योगदान। और इसका आयोजन जो है विदेश मंत्रालय के द्वारा किया गया और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। और इसके मुख्य अतिथि के रूप में देखेंगे सूरीनाम के राष्ट्रपति श्री चंद्रिका प्रसाद संतोखी को बनाया गया था। अगला है कि युवा प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का आयोजन 8 जनवरी 2021 को वर्चुअल फॉर्मेट में होगा। और इस सम्मेलन का विषय यानी थीम क्या है? तो युवा प्रवासी भारतीय दिवस का थीम या फिर विषय भारत और भारतीय समुदाय में सफल युवाओं को एक साथ लाना। और युवा प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा किया गया। और युवा प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में देखेंगे न्यूजीलैंड के सामुदायिक और स्वैच्छिक मंत्री प्रियंका राधाकृष्णन, भारतीय मूल की हैं प्रियंका राधाकृष्णन, इनको बनाया गया है युवा प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन का मुख्य अतिथि। आगे है कि दो दिवसीय वर्चुअल अंतर्राष्ट्रीय अखंड सम्मेलन यानी एडुकॉन 2020 का शुभारंभ किसने किया है? तो एडुकॉन 2020 का शुभारंभ केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किए हैं। और एडुकॉन 2020 का मुख्य अतिथि या फिर इसका थीम देखेंगे, इसका थीम है वैश्विक शांति को साकार करने को युवाओं में बदलाव के लिए शिक्षा संकल्पना। अगला है 7 जनवरी 2021 को एनएसओ यानी राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020-21 में भारत के जीडीपी वृद्धि कितने प्रतिशत रहने की उम्मीद की गई है? तो यहाँ पे इसका आंकड़ा दिया गया है। यहाँ पे स्थित कीमत पर सात पॉइंट माइनस सात पॉइंट सात प्रतिशत जी डी पी और वर्तमान कीमत पर जो है माइनस चार पॉइंट दो प्रतिशत जी डी पी रहने की उम्मीद की गई है राष्ट्रीय सांख्यिकी के रिपोर्ट के अनुसार। और यह गया था। अगला है कि 7 जनवरी 2021 को शहरी निकायों के सुधारों को लागू करने वाला तीसरा राज्य कौन बना है? इसका उत्तर होगा तेलंगाना। और इससे पहले आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश शहरी निकायों के सुधार को लागू कर चुके हैं। सबसे पहले आंध्र प्रदेश और दूसरा में मध्य प्रदेश और तीसरा में बना है तेलंगाना 7 जनवरी 2021 को। अगला है कि राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के अंतर्गत दिसंबर 2020 तक कितने नए जल पानी नल के पानी के कनेक्शन दिए जाएंगे? तो तीन पॉइंट जीरो चार करोड़ नए नल के पानी का कनेक्शन दिया जाएगा राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के अंतर्गत। और हाल ही में गोवा जो है 100% पाइप कनेक्शन प्रदान करने वाला पहला राज्य बना है। और राष्ट्रीय जल जीवन मिशन का लक्ष्य वर्ष 2024 तक हर घर जल का लक्ष्य हासिल करना है। अगला देखेंगे कि the longitudinal ageing study in India यानी लासी, लासी जो है वह किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा जारी किया गया है? इसका उत्तर होगा डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा। अगला है कि आईसीसी पुरुष टेस्ट, टेस्ट क्रिकेट में एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला एम्पायर कौन बनी है? इसका उत्तर होगा क्लेयर पालोसाक। भारत ऑस्ट्रेलिया टे, टेस्ट मैच में इनको एम्पायर बनाया गया था क्लेयर पालोसाक को। अगला है कि भारत का पहला फायर पार्क, यानी फायर पार्क कहाँ खोला गया है? तो भुवनेश्वर के उड़ीसा, भुवनेश्वर में, भुवनेश्वर जो है उड़ीसा में। अगला है कि 7 जनवरी 2021 से सोमालिया में भारत के अगले राजदूत किन्हें बनाया गया है? तो 7 जनवरी 2021 से सोमालिया के नए राजदूत के रूप में वीरेंद्र कुमार पॉल को बनाया गया है, नियुक्त होंगे। और 7 जनवरी 2021 के गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश किन्हें बनाया गया है? तो सुधांशु धुलिया को गुवाहाटी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। अगला देखेंगे कि 7 जनवरी 2021 को तेलंगाना उच्च न्यायालय के प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश किसको नियुक्त किया गया, किसने शपथ लिए हैं? तो हेमा कोहली जो है वह तेलंगाना उच्च न्यायालय के प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ लिए हैं। आगे 8 जनवरी 2021, 8 जनवरी 2021 को भारत सरकार के डिजिटल कैलेंडर और डायरी ऐप का प्रारंभ किसने किया है? इसका उत्तर हो जाएगा प्रकाश जावड़ेकर। अगला है कि किस देश के राष्ट्रपति के राजनयिक सलाहकार इमैनुअल बोन ने भारत के द्विपक्षीय और वैश्विक मुद्दों पर व्यापक चर्चा के लिए 8 जनवरी 2021 को भारत के प्रधानमंत्री से नई दिल्ली में मुलाकात की है? इसका उत्तर होगा फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो के न्यायिक सलाहकार हैं। इन्होंने 8 जनवरी 2021 को भारत के प्रधानमंत्री से दिल्ली में मुलाकात की। आगे देखेंगे भारत के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अंतर्गत भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास संस्था ने अक्षय ऊर्जा परियोजना को विकसित विकसित करने एवं इसमें तकनीकी विशेष विशेषता प्रदान करने के लिए किसके साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका उत्तर हो जाएगा बिजली मंत्रालय और एनटीपीसी के साथ। अगला है कि 8 जनवरी 2021 को चित्रा घोष का निधन हो गया, इनका संबंध किससे है? इसका उत्तर होगा शिक्षा और सामुदायिक सेवा से संबंध रखते थे चित्रा घोष। इनका निधन हुआ 8 जनवरी 2021 को। चित्रा घोष नेताजी सुभाष चंद्र बोस की भतीजी थी। आगे है कि भारत की इस वर्ष संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद रोधी समिति की अध्यक्षता करेगा। इसका उत्तर होगा 2022। भारत 2022 में संयुक्त राष्ट्र परिषद के कुल तीन प्रमुख समितियों की अध्यक्षता करेगा, जिसमें आतंकवाद रोधी समिति पहला होगा और दूसरा तालिबान प्रतिबंध समिति और तीसरा लीबिया प्रतिबंध समिति पर 2022 में भारत इसकी अध्यक्षता करेगा। आगे देखेंगे 8 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा वंदे भारत मिशन का संबंध किससे है? वंदे भारत मिशन का संबंध किससे है? तो दुनिया के सबसे बड़े स्वदेश वापसी अभियान से। अगला है, और वंदे भारत मिशन के अंतर्गत मई 2020 से दिसंबर 2020 तक चौवालीस लाख सत्तर हज़ार से अधिक लोगों को भारत लाया जा चुका है। अगला है कि खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों का आयोजन 11 से 16 फरवरी के मध्य कहाँ किया जाएगा? इसका उत्तर होगा गुलमर्ग, जुल गुलमर्ग में, जो कि जम्मू कश्मीर में है। अगला है कि जनवरी 2021 में अमेरिका में राष्ट्रपति को पद से हटाने की मांग के लिए अमेरिका का कौन सा संविधान संशोधन चर्चा में रहा? इसका उत्तर होगा पच्चीसवां संविधान संशोधन जो है वह चर्चा में रहा। आगे देखेंगे कि किस देश ने जनवरी 2021 में guided multi launch rocket system Fateh one का सफल परीक्षण किया है? इसका उत्तर होगा पाकिस्तान ने। अगला प्रश्न है कि 8 जनवरी 2021 को सीआईएसएफ के अट्ठाईसवें महानिदेशक का पदभार किसने ग्रहण किया? इसका उत्तर हो जाएगा सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल को 8 जनवरी 2021 को सीआईएसएफ के अट्ठाईसवें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किए हैं। अगला देखेंगे कि ब्लूमबर्ग इंडेक्स 2021 की दुनिया के सबसे अमीर 500 व्यक्तियों की सूची में पहले स्थान पर कौन रहे? इसका उत्तर होगा एलन मस्क। एलन मस्क जो है वह स्पेस एक्स एवं टेस्ला मोटर्स के संस्थापक हैं एलन मस्क। आगे है कि क्वांटम कंप्यूटिंग में अनुसंधान के लिए भारतीय कंपनी विप्रो ने किस विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? इसका उत्तर हो जाएगा इजराइल के तेल अवीव विश्वविद्यालय के साथ। आगे 9 जनवरी 2021, 9 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा केन बेतवा परियोजना से भारत के किन दो राज्यों को सिंचाई में लाभ मिलेगा? इसका उत्तर होगा मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रव्यापी कोविड नाइन्टीन टीकाकरण अभियान की शुरुआत भारत में कब से की जाएगी? इसका उत्तर होगा 16 जनवरी 2021 से। अगला प्रश्न है कि 9 जनवरी 2021 के प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार सरकार का उद्देश्य वर्ष 2024-25 तक देशों में मछली उत्पादन बढ़ा करके कितना टन करने का लक्ष्य रखा गया है? इसका उत्तर होगा दो करोड़ बीस लाख टन। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के कैवीं जयंती मनाई गई है? इसका उत्तर होगा 125वीं जयंती नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मनाई गई है। आगे देखेंगे कि 9 जनवरी 2021 को अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति को जो बाइडेन ने भारतीय मूल के किन दो अमेरिकियों के राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद में नियुक्ति किया है? इसका उत्तर होगा सुमोना गुहा एवं तरुण छावड़ा। सुमोना गुहा एवं तरुण छावड़ा जो है वह अमेरिका के नवनिर्मित राष्ट्रपति जे बाइडेन के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद में नियुक्त किया गया है। अगला है कि 9 जनवरी 2021 को अमेरिका के नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने किस भारतीय मूल की महिला को व्हाइट हाउस में अपना प्रेस सचिव बनाई है? इसका उत्तर होगा सबरीना सिंह को। सबरीना सिंह को अमेरिका के उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने व्हाइट हाउस में अपना प्रेस सचिव बनाई है। आगे देखेंगे 9 जनवरी 2021 को कांग्रेस नेता माधव सिंह सोलंकी का मृत्यु हो गया। वे किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? इसका उत्तर हो जाएगा गुजरात के मुख्यमंत्री थे माधव सिंह सोलंकी। इनका हाल ही में 9 जनवरी 2021 को निधन हो गया। ये चार बार गुजरात के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। आगे देखेंगे वर्ष 2021 में किस एयरलाइंस ने अपने एयरक्राफ्ट को साफ करने और कीटाणु रहित बनाने के लिए अल्ट्रावायलेट रोबोट का उपयोग करने वाली भारत की पहली एयरलाइन बन गई है? इसका उत्तर हो जाएगा एयर इंडिया। आगे देखेंगे वर्ष 2021 में सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? इसका उत्तर हो जाएगा जम्मू कश्मीर ने। और इस मोबाइल ऐप के जरिए जम्मू कश्मीर के लोग भ्रष्टाचार की शिकायतें दर्ज कराएंगे सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप के जरिए। आगे देखेंगे किस देश के राष्ट्रपति के ट्विटर अकाउंट को अस्थायी रूप से ट्विटर ने निलंबित कर दिया है? इसका उत्तर हो जाएगा अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का। अगला एक वर्ष 2021 में चर्चा में रहा भारत का पहला इंडोर स्की पार्क किस राज्य में बनाया जा रहा है? इसका उत्तर होगा हिमाचल प्रदेश के कुफरी में। अगला है कि किस भारतीय एयरलाइंस कंपनी की ऑल वुमेन पायलट टीम ने उत्तरी ध्रुव पर 16,000 किलोमीटर लगातार उड़ान भरने का इतिहास रचा है? इसका उत्तर हो जाएगा एयर इंडिया ने। एयर इंडिया ने ऑल वुमेन पायलट टीम ने उत्तरी ध्रुव पर 16,000 किलोमीटर लगातार उड़ान भर करके इतिहास रच दिया। आगे देखेंगे कि जनवरी 2021 में किस राज्य सरकार ने पानी और मिट्टी की टेस्टिंग करने के लिए कृषि संजीवनी वैन का शुरुआत किया है? इसका उत्तर हो जाएगा कर्नाटक ने।
आगे 10 जनवरी 10 जनवरी के 24वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 से 16 जनवरी के मध्य वर्चुअल माध्यम से आयोजित किया जाएगा। और इस महोत्सव का थीम क्या रखा गया है? तो 24वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव है, उसका थीम जो है युवा उत्साह नए भारत का। और युवा महोत्सव का उद्देश्य है देश के युवाओं को अपनी प्रतिभा का परिचय देने के लिए एक साथ मंच पर लाना। और 24वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का समापन जो है वह 16 जनवरी 2021 को नए नई दिल्ली के अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में किया जाएगा। अगला है कि दूसरे राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव का समापन 12 जनवरी 2021 को कहाँ किया जाएगा? इसका उत्तर होगा संसद के सेंट्रल हॉल, नई दिल्ली, स्वामी विवेकानंद की जयंती पर। और इसका आयोजन जो है 23 दिसंबर 2020 से ही वर्चुअल माध्यम से किया जा रहा है। और राष्ट्रीय युवा सांसद महोत्सव का उद्देश्य है कि 18 से लेकर के 25 वर्ष के बीच के युवाओं को विचारों को सुनना है जो मतदान करने का अधिकार रखते हैं। अगला है कि 10 जनवरी 2021 को इक्यावनवें भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए फोकस देश के रूप में किसे चुना गया है? इसका उत्तर होगा बांग्लादेश को। अगला है कि 10 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा पीएम कुसुम योजना का संचालन किस मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है? इसका उत्तर होगा नवीन और नवीकरणीय मंत्रालय एम एन आर ई के द्वारा कुसुम योजना का संचालन किया जा रहा है। और इसके तहत कृषि पंपों के सौरीकरण के लिए किसानों को 60 प्रतिशत तक अनुदान दिया जाएगा। अगला है कि विदेशों में हिंदी भाषा के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? विदेशों में हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया। और पहला विश्व हिंदी सम्मेलन जो है 10 जनवरी 2006 को नागपुर में आयोजित किया गया था। तब से लेकर के अभी तक प्रतिवर्ष 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। आगे देखेंगे 10 जनवरी 2021 को किस देश में विमान दुर्घटना से 60 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई?
इसका उत्तर होगा इंडोनेशिया। श्री विजय एयर जेट विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ 10 january 2021 को और इसमें लगभग 60 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई। अगला है कि जम्मू कश्मीर के लोक सेवा आयोग ने प्रशासनिक सेवा परीक्षा के उम्मीदवारों के आयु सैंतीस वर्ष से घटा करके कितना वर्ष कर दिया है? इसका उत्तर होगा बत्तीस वर्ष। 10 january 2021 को प्रधानमंत्री कार्यालय ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है? इसका उत्तर होगा सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी को। अगला है कि 10 january 2021 में सागर अन्वेषिका जो कि राष्ट्र को समर्पित कर दिया गया है, यह क्या है? सागर अन्वेषिका यह अनुसंधान पोत है। अगला है कि भारत में बनी किस वैक्सीन को ब्राज़ील ने अपने देश में उपयोग की अनुमति दी है और साथ ही साथ भारत से 20 लाख वैक्सीन भेजने का अनुरोध भी किया है? इसका उत्तर होगा कोविशील्ड और कोवैक्सीन। अगला है कि किस व्यापार संगठन ने भारत की कायमी व्यापार नीति समीक्षा यानी टीपीआर रिपोर्ट january 2021 में जारी किया है? इसका उत्तर होगा सतवीं विश्व व्यापार संगठन ने भारत के सतवीं व्यापार नीति समीक्षा टीपीआर जारी किया है। अगला 11 january 2021 को उड़ान योजना के अंतर्गत कर्नाटक के किस शहर से हवाई उड़ान सेवा की शुरुआत की गई? इसका उत्तर होगा कलबुर्गी। कलबुर्गी जो है कर्नाटक से सिरु तिरुपति आंध्र प्रदेश के लिए उड़ान भरा गया है। अगला है कि किस मंत्रालय ने उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश के आज़ादी पर ऑनलाइन क्विज प्रतियोगिता 11 से 22 january तक आयोजित कर रही है? इसका उत्तर होगा रक्षा मंत्रालय ने। अगला है कि सी विजिल 21 क्या है? सी विजिल 21 जो है वह भारतीय नौसेना का सबसे बड़ी समुद्री रक्षा अभ्यास है और हर साल दो, हर वर्ष दो साल पर आयोजित 2021 में इसके दूसरे संस्करण 12 से 13 january 2021 को होगा। 11 january 2021 के तीसरे राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार जो है, ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 के तहत भारतीय रेलवे को कुल कितने पुरस्कार मिला है? इसका उत्तर होगा तीन प्रतिष्ठित श्रेणियों में कुल तेरह पुरस्कार दिया गया है। पश्चिम रेलवे को प्रथम पुरस्कार मिला है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार में।
और राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 जो है वह विद्युत मंत्रालय के ऊर्जा दक्षता ब्यूरो के द्वारा प्रदान किया जाता है। अगला है कि 11 जनवरी 2021 के विद्युत मंत्रालय के प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार भारत 2030 तक अक्षय ऊर्जा क्षमता को कितना गीगावाट तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा है? इसका उत्तर होगा 450 गीगावाट तक। और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत प्रति व्यक्ति ऊर्जा की खपत विश्व में सबसे कम करता है। अगला है कि पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के 11 जनवरी 2021 के रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक बाघों की आबादी का 70 प्रतिशत भारत में रहता है और वैश्विक तेंदुओं की आबादी का 60 प्रतिशत भारत में है। अगला है कि श्री तुर्लापति कुटुंबा राव का निधन हो गया। श्री तुर्लापति कुटुंबा राव क्या थे? तो ये तेलुगु के पत्रकार थे। इसका उत्तर होगा तेलुगु के पत्रकार। अगला है कि नवाचार क्षेत्र में शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इसरो ने 11 जनवरी 2021 को कितने अटलांटिक रिंग लैब्स को अपनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा 100। अगला है कि जनवरी 2021 में खादी और ग्राम उद्योग आयोग के द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट का उद्घाटन कौन किए? इसका उत्तर होगा नितिन गडकरी। खादी प्राकृतिक पेंट पर्यावरण के दृष्टि से सुरक्षित और विषाक्तता रहित पेंट है। अगला है कि जनवरी 2021 में 12 लाख करोड़ बाजार पूंजीकरण तक पहुंचने वाली दूसरी भारतीय कंपनी कौन बना है? इसका उत्तर हो जाएगा टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है वह जनवरी 2021 में 12 लाख करोड़ बाजार पूंजीकरण तक पहुंचने वाला दूसरा कंपनी बन गया है। और इससे पहले कंपनी था रिलायंस इंडस्ट्रीज, जुलाई 2020 में ही यह 12 लाख करोड़ बाजार पूंजीकरण तक पहुंच चुका था। अगला है कि जनवरी 2021 में चर्चा में रहा बिंदु सागर सफाई पहल का शुभारंभ किस राज्य सरकार ने किया है? इसका उत्तर होगा उड़ीसा राज्य सरकार ने। अगला है कि पॉलीथीन मुक्त बनाने के लिए किस नगर निगम ने जनवरी 2021 में थैला बैंक की शुरुआत की है? इसका उत्तर हो जाएगा लखनऊ नगर निगम ने। अगला है कि जनवरी 2021 में कोयला खानों के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की शुरुआत किसने किया है? इसका उत्तर हो जाएगा अमित शाह गृह मंत्री ने।
अगला है 12 जनवरी 2021 भारत पर्व का आयोजन इस वर्ष 26 से लेकर के 31 जनवरी 2021 तक ऑनलाइन आयोजित किया जाएगा। यह किस मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाना है? भारत पर्व का आयोजन जो है पर्यटन मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाना है। इसका उत्तर हो जाएगा पर्यटन मंत्रालय। और भारत पर्व का उद्देश्य है देश के विभिन्न राज्यों के व्यंजनों और संस्कृति को प्रदर्शित करना। अगला है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कितने वर्ष पूर्ण होने के कारण यह चर्चा में है? तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को इसका उत्तर हो जाएगा पाँच वर्ष पूर्ण होने के कारण यह चर्चा में बना हुआ है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत जो है तेरह जनवरी 2016 को किया गया था। अगला है कि आपसी रक्षा सहयोग को मजबूत बनाने के उद्देश्य से 12 जनवरी 2021 को भारत और वियतनाम के बीच कैवी रक्षा सहयोग वार्ता आयोजित की गई है। इसका उत्तर हो जाएगा तेरहवीं भारत और वियतनाम के बीच आपसी रक्षा सहयोग को बढ़ाने के लिए इस बैठक के सह अध्यक्षता भारत के रक्षा सचिव अजय कुमार ने की। अगला है 12 जनवरी 2021 को शहरी स्थानीय निकाय शहरी स्थानीय निकाय सुधारों को सफलतापूर्वक पूरा करने वाला चौथा राज्य कौन बना है? इसका उत्तर हो जाएगा मणिपुर। और इससे पहले तेलंगाना को 7 जनवरी 2021 को तीसरा राज्य बनाया गया था। शहरी स्थानीय निकाय सुधारों में सफलतापूर्वक पूरा करने वाला तीसरा राज्य तेलंगाना और चौथा राज्य मणिपुर बना है। अगला है 12 जनवरी 2021 को हेनले पासपोर्ट इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया गया? तो Henley passport index Henley and partners के द्वारा जारी किया जाता है। और यह रिपोर्ट जो है इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के आंकड़े के आधार पर जारी किया जाता है। और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत का स्थान जो है पचासीवां रखा गया है और प्रथम स्थान पर सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट में जापान को रखा गया है और दूसरा स्थान पर सिंगापुर को रखा गया है। भारत का स्थान पचासीवां है और सबसे खराब या फिर अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान को रखा गया है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। अगला है 12 जनवरी 2021 के उच्चतम न्यायालय के एक फैसले के अनुसार चर्चित कितने नए कृषि कानून पर रोक लगाई गई है? इसका उत्तर होगा तीनों नए कृषि कानून पर।
अगला है कि 12 जनवरी 2021 के किनके जन्म दिवस पर राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया? इसका उत्तर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया और यह जन्म दिवस जो है एक सौ अंठानवा जयंती पर मनाया गया था। अगला है 26 जनवरी 2021 के गणतंत्र दिवस परेड में भारत ने किस राज्य के सशस्त्र बलों को परेड में हिस्सा लेने के लिए आमंत्रण भेजा है? इसका उत्तर होगा बांग्लादेश के। बांग्लादेश के मुक्ति युद्ध के 50 वर्ष पूरे होने के अवसर पर 26 जनवरी 2021 के गणतंत्र दिवस परेड में भारत ने सशस्त्र बलों को परेड में हिस्सा लेने के लिए निमंत्रण भेजा था। आगे है कि जनवरी 2021 में किस राज्य सरकार ने पक्षियों को सुरक्षा के लिए करुणा अभियान 2021 का शुरुआत किया है? इसका उत्तर हो जाएगा गुजरात सरकार ने। अगला है कि 12 जनवरी 2021 को किस देश के शासक ने कोविड नाइन्टीन से उपजी चुनौतियों के कारण आपातकाल घोषित कर दिया? इसका उत्तर होगा मलेशिया ने। अगला है कि 12 जनवरी 2021 को किस खाड़ी देश ने 170 किलोमीटर लंबी द लाइन सिटी नामक नए प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? इसका उत्तर होगा सऊदी अरब। अगला है कि 12 जनवरी 2021 को नीति आयोग ने महिला उद्यमिता प्लेटफॉर्म के नए संस्करण के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? इसका उत्तर हो जाएगा फ्लिपकार्ट के साथ। अगला है कि january 2021 के किस राज्य में 1600 टन लिथियम भंडार की खोज की गई है? इसका उत्तर हो जाएगा कर्नाटक में। अगला है 13 जनवरी 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय वायुसेना के लिए कितने तेजस विमान Hindustan aeronautics limited H A L ने खरीदने की मंजूरी दी है? इसका उत्तर हो जाएगा तिरासी। अगला है कि 13 जनवरी 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के साथ वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर मंजूरी दी है? इसका उत्तर हो जाएगा संयुक्त अरब अमीरात ने। और भारत के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय और यूएई के नेशनल सेंटर ऑफ मेट्रोलॉजी के बीच एक समझौता हुआ है 13 जनवरी 2021 को। अगला है कि 13 जनवरी 2021 को पद्म श्री से सम्मानित श्री प्रकाश राव का निधन हो गया। वे क्या थे? वे समाज सेवा एवं शिक्षा से संबंधित थे। डी प्रकाश राव। अगला है 13 जनवरी 2021 को चर्चा में रहा कोलैब कैड सॉफ्टवेयर किसके द्वारा शुरू किया जा रहा है? इसका उत्तर हो जाएगा राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र और सीबीएसई के द्वारा कोलैब कैड सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया जा रहा है। इसका उद्देश्य छात्रों और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स पाठ्यक्रम के लिए संपूर्ण इंजीनियरिंग समाधान उपलब्ध कराने के लिए। 13 january 2021 को इसको राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र और सीबीएसई के द्वारा जारी किया जा रहा है। अगला है कि नई विदेश नीति व्यापार नीति 2021 छब्बीस इक्कीस से लेकर के 26 इसको कब लागू की जाएगी नई विदेश व्यापार नीति को? इसका उत्तर हो जाएगा 1 अप्रैल 2021 से नई विदेश व्यापार नीति को लागू की जाएगी और यह नीति 2021 से लेकर के 2026 तक लागू रहेगी। अगला है कि आतंकवाद से निपटने के लिए भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को कितने सूत्री कार्य योजना का प्रस्ताव 13 january 2021 को भेजा? इसका उत्तर हो जाएगा 8 सूत्री कार्य योजना का प्रस्ताव भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को भेजा। अगला है कि दो बार महाभियोग का सामना करने वाले पहले अमेरिकी राष्ट्रपति कौन बने हैं? इसका उत्तर हो जाएगा डोनाल्ड ट्रंप। अगला है कि 13 january 2021 को अमेरिका ने किस देश को आतंकवाद प्रायोजित करने वाले देशों के सूची में फिर से शामिल किया है? इसका उत्तर हो जाएगा क्यूबा। पहले से 3 देश शामिल हैं, उत्तर कोरिया, ईरान और सीरिया। अगला है कि पुर्तगाल में भारत के अगले राजदूत कौन होंगे? पुर्तगाल में भारत के अगले राजदूत मनीष चौहान को बनाया गया है। अगला है कि january 2021 में किस राज्य सरकार ने नई पोर्टल नीति 2021-25 की घोषणा की है? इसका उत्तर हो जाएगा गुजरात सरकार ने। और कुछ समय पहले गुजरात सरकार ने 5 साल के लिए नई सौर ऊर्जा नीति 2021 को भी घोषणा की थी। अगला है कि प्रकृति की सुरक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से वन प्लेनेट समिट का आयोजन किस देश ने किया है? इसका उत्तर हो जाएगा फ्रांस ने। यूएनओ और विश्व बैंक के सहयोग से वन प्लेनेट समिट का आयोजन किया गया और वन प्लेनेट समिट का थीम जो है let's act together for nature. अगला है कि पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस रिपोर्ट के अनुसार भारत में कितने संरक्षित क्षेत्र हैं? इसका उत्तर हो जाएगा 903। अगला है कि january 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस बैंक का लाइसेंस रद्द किया है? इसका उत्तर हो जाएगा बसंत दादा नगरी सहकारी बैंक।
अगला है 14 january 2021 को भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा की शुरुआत किसके बीच की गई है? इसका उत्तर होगा चंडीगढ़ से हिसार हवाई अड्डा हरियाणा तक। और उड़ान योजना के तहत चौवनवें हवाई अड्डा के रूप में हिसार हवाई अड्डा का उद्घाटन 14 january को किया गया था। अगला है कि 14 january 2021 को भारत का पहला स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्तौल किसके द्वारा विकसित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा डीआरडीओ और भारतीय सेना के द्वारा संयुक्त रूप से। अगला है कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तीसरे चरण यानी P M K V Y three point zero का शुभारंभ 15 january 2021 को कितने जिलों में किया जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा 600 जिलों में। अगला है कि किस मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ स्टार्टअप इंडिया अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन 15 से 16 january 2021 को किया जाएगा? इसका उत्तर होगा वाणिज्य तथा उद्योग मंत्रालय के द्वारा। और इसका उद्घाटन जो है प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा स्टार्टअप इंडिया पहल के पाँचवीं वर्षगांठ के शुभ अवसर पर किया गया। अगला है 14 january 2021 के विदेश मंत्रालय के प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार गणतंत्र दिवस 2021 के समारोह में कोई भी विदेशी राष्ट्राध्यक्ष के मुख्य अतिथि नहीं मौजूद होंगे और स्वतंत्रता के बाद से यह तीसरा मौका है जब कोई भी राष्ट्राध्यक्ष मौजूद नहीं होंगे। अगला है कि भूतपूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया? इसका उत्तर होगा 14 january 2021 को। 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर भूतपूर्व सैनिक दिवस मनाया जाता है। और 14 january 2021 के मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर देश के विभिन्न राज्यों में किस नाम से त्यौहार मनाई गई? इसका उत्तर हो जाएगा पोंगल तमिलनाडु में। दूसरा त्यौहार पौष संक्रांति पश्चिम बंगाल में मनाया जाता है। और तीसरा त्यौहार भोगाली बिहू असम में यह मनाया जाता है। और चौथा त्यौहार जो है मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर उत्तरा उत्तरायण नामक त्यौहार जो है यह गुजरात में मनाया जाता है। और अगला है कि 24 january 2021 को जारी टोमरम ट्रॉफिक इंडेक्स के अनुसार दुनिया के सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाले शहर में भारत के किस शहर को दूसरा स्थान मिला है? इसका उत्तर हो जाएगा मुंबई को। और पहला स्थान जो है ट्रैफिक इंडेक्स में, टोमरोम ट्रैफिक इंडेक्स में पहला स्थान पर मॉस्को और भारत में छठा स्थान पर बेंगलोर है। और दिल्ली को आठवां पायदान पर रखा गया है।
आगे है कि भारत सरकार के कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन कराने हेतु किस ऐप को लॉन्च किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा कोविन ऐप। कोविन ऐप पर वैक्सीनेशन से जुड़ा सारा डेटा उपलब्ध रहेगा एवं वैक्सीन लगवाने वाले को ट्रैक एवं निगरानी करते रहेगा। अगला है कि जनवरी 2021 में किर्गिस्तान के राष्ट्रपति चुनाव में जीत किसने दर्ज किया है? इसका उत्तर हो जाएगा सदर जापारोवा। अगला है कि 14 जनवरी 2021 के परशुराम कुंड मेला किस राज्य में आरंभ हुआ? इसका उत्तर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के लोनित नदी पर। अगला है कि जनवरी 2021 में जारी तीसरा डिजिटल एवोल्यूशन स्कोर कार्ड 2020 भारत का स्थान कितना रहा है डिजिटल एवोल्यूशन स्कोर कार्ड में? तो इसका उत्तर हो जाएगा चौथा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में विश्व की पहली यूनिवर्सल बुलेट प्रूफ जैकेट जिसका नाम शक्ति रखा गया है, यह किसके द्वारा विकसित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा इंडियन आर्मी के द्वारा। इंडियन आर्मी के द्वारा जनवरी 2021 में विश्व की पहली यूनिवर्सल बुलेट प्रूफ जैकेट विकसित किया गया, इसका नाम शक्ति है। अगला है पंद्रह जनवरी पंद्रह जनवरी 2021 को ई गवर्नेंस के लिए स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार किसे दिया जाने की घोषणा की गई है? इसका उत्तर हो जाएगा जनजातीय मामले के मंत्रालय मंत्रालय को, और जनजातीय मामले के मंत्री श्री अर्जुन मुंडा इस पुरस्कार को स्वीकार करेंगे। अगला है कि 15 जनवरी 2021 को भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने कैवां स्थापना दिवस मनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा एक सौ छियालीसवां। अगला है कि 15 जनवरी 2021 को भारतीय थल सेना ने कवी स्थापना दिवस मनाई है? इसका उत्तर हो जाएगा तिहत्तरवीं। भारतीय थल सेना ने स्थापना दिवस मनाया है 15 जनवरी 2021 को। अगला है कि छठी नेपाल भारत संयुक्त आयोग का बैठक में भाग लेने एवं द्विपक्षीय मुद्दा पर चर्चा के लिए नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली भारत आए हैं। और 15 जनवरी 2021 को किस राज्य में संत कवि तिरुवल्लुवर की जयंती पर तिरुवल्लुवर दिवस मनाई गई है? इसका उत्तर हो जाएगा तमिलनाडु में। अगला है कि 15 जनवरी 2021 को भारत ने किस देश के साथ सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका उत्तर हो जाएगा जापान। अगला है कि 15 जनवरी 2021 के नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय की विज्ञप्ति के अनुसार रूफ टॉप सोलर योजना, रूफ टॉप सोलर योजना के तहत निम्न तरह के अनुदान राशि दिए गए हैं, जिसमें देखेंगे थ्री के वी तक के सोलर लगाने पर 40% अनुदान राशि दी जाएगी और तीन के वी से दस के वी तक के सोलर लगाने पर 20% अनुदान की राशि दिया जाएगा। अगला है 15 जनवरी 2021 को विद्या बालन की कौन सी 33 मिनट की शॉर्ट फिल्म को ऑस्कर 2022 की रेस में चयनित किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा नटखट। अगला है कि भूपेंद्र सिंह मान हाल ही में चर्चा में रहे, उनका संबंध किससे है? इसका उत्तर हो जाएगा भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष के रूप में। अगला है कि जनवरी 2021 में किस देश में दुनिया का सबसे प्राचीन गुफा, यह गुफा जो है 45,500 साल पुराना है, दुनिया के सबसे प्राचीन गुफा खोजा गया है, तो इंडोनेशिया में सुलावेसी द्वीप पर। अगला है कि बहुचर्चित पुस्तक the population myth Islam family planning and politics in India के लेखक कौन है? इसका उत्तर हो जाएगा याकूब कुरैशी। अगला है कि किस महिला खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी महिला क्रिकेट में सबसे तेज शतक मारने का रिकॉर्ड बनाया है? इसका उत्तर हो जाएगा सोफी डिवाइन। यह न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं जिसने महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज शतक मारने का रिकॉर्ड बनाया है। और इस वीडियो का दूसरा भाग आपको current affair के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहाँ से जा कर के आप इस वीडियो का दूसरा भाग भी देख सकते हैं।